दोस्तों अगर आप एयरटेल पेमेंट्स बैंक का कस्टमर हैं और आप अगर यहाँ fixed deposit करते हैं तो आपको यहाँ कितने इंटरेस्ट मिलने वाले हैं, तो यहाँ देख सकते हैं सेवन पॉइंट ज़ीरो फाइव परसेंट आपको यहाँ इंटरेस्ट मिलने वाले हैं। तो यहाँ जो है एयरटेल पेमेंट्स बैंक और इंडसइंड बैंक दोनों का यहाँ पार्टनरशिप है, जिसमें आप fixed deposit करते हैं तो यहाँ आप रेगुलर fixed deposit और टैक्स सेवर fixed deposit अगर आप करते हैं तो इसमें आपको अलग-अलग आपको इंटरेस्ट रेट मिलने वाला। अगर आप रेगुलर fixed deposit करते हैं तो यहाँ आपको पंद्रह हज़ार रुपये फिक्स करना होता है, चाहे आप एक साल के लिए करें, चाहे आप दो साल के लिए करें, या फिर आप एक साल छः महीने के लिए करना चाहते हैं, या फिर दो साल या तीन साल चार साल, जिस तरह का आपको इन्वेस्ट करना है उस हिसाब से आप यहाँ कर सकते हैं। अगर आप एक साल के लिए करते हैं पंद्रह हज़ार का fixed deposit करते हैं तो आपको सोलह हज़ार दो सौ रुपये यहाँ मिलते हैं। ठीक है, अगर आप दो साल का fixed deposit करते हैं तो आप यहाँ पंद्रह हज़ार का fixed deposit करते हैं तो दो साल में आपको सत्रह हज़ार चार सौ बयानवे रुपये मिलने वाले हैं। अगर वही आप तीन साल का करते हैं तो तीन साल में आपको अठारह हज़ार सात सौ उनचास रुपये पैसे आपको जो है मिल जाते हैं fixed deposit का। मैच्योरिटी में आपको इतना मिलते हैं। चार साल के लिए fixed deposit करते हैं पंद्रह हज़ार का तो आपको यहाँ उन्नीस हज़ार नौ सौ अंठानवे रुपये बत्तीस पैसे मिल जाते हैं इंटरेस्ट। ठीक है, मैच्योरिटी जैसे होते हैं आपको इतने मिल जाते हैं। तो गाइस अगर आप वही टैक्स सेवर fixed deposit करते हैं तो आपको पंद्रह हज़ार का fixed deposit करना होता है पाँच साल में, और पाँच साल के लिए आपका जो है मैच्योरिटी बनता है वो इक्कीस हज़ार चार सौ बानवे रुपये। ठीक है दोस्तों, तो आपको जिसमें इन्वेस्ट करना है रेगुलर में करना है या फिर टैक्स सेवर fixed deposit करते हैं पंद्रह हज़ार रुपये का आप fixed deposit इन्वेस्ट करते हैं आप पाँच साल के लिए, तो आपको मैच्योरिटी जो बनता है वो इक्कीस हज़ार चार सौ बानवे रुपये उनतीस पैसे बनता है। अगर आप रेगुलर करते हैं तो रेगुलर में भी आपको यहाँ एक साल, एक साल छः महीने का मिल जाता है, दो साल का मिल जाते हैं, तीन साल चार साल तक आप यहाँ रेगुलर कर सकते हैं fixed deposit. जो इंडसइंड बैंक के अंदर आपका यहाँ fixed deposit होने वाला है। इंडसइंड बैंक और airtel payment Bank दोनों यहाँ भी है पार्टनर पे ये fixed deposit हो जा रही है। तो यहाँ अगर आपकी चार साल की अगर मैच्योरिटी होती है तो वो आपका अमाउंट यहाँ मैच्योरिटी अमाउंट शो करते हैं। अगर आप टैक्स सेवर fixed deposit करते हैं उसका भी आपको अलग मिल जाते हैं। इस अगर आपको जिसमें fixed deposit करना है तो यहाँ आप स्टार्ट फॉर्म कर सकते हैं, पाँच सौ रुपये से आप यहाँ से स्टार्टिंग कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप करना चाहते हैं तो एयरटेल thanks application को डाउनलोड कीजिए, रजिस्टर्ड कीजिए। रजिस्टर्ड करने के बाद जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे तो यहाँ आपको एक ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं एक लॉकर वाला आपको एक लोगो दिखेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं your saving account का ऑप्शन मिलते हैं, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको मिल जाते हैं अर्न अप टू 7.5% यहाँ से आप कर सकते हैं, इनकम कर सकते हैं, ठीक है। तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको ये वाला ऑप्शन मिल जाएंगे। आप रेगुलर fixed deposit कर सकते हैं या फिर Tax saver fixed deposit कर सकते हैं। तो दोनों में आपको यही मैच्योरिटी मिलने वाले हैं, अलग-अलग मैच्योरिटी है। आप एक साल का कर सकते हैं, एक साल छः महीने का कर सकते हैं, दो साल, तीन साल, चार साल। चार साल में आपको कितना मिल जाते हैं, आपको उन्नीस हज़ार नौ सौ अंठानवे रुपये यहाँ बत्तीस पैसे मिल जाते हैं। अगर Tax saver fd करते हैं तो आपको यहाँ पंद्रह हज़ार रुपये मिल जाते हैं, जो आपको पाँच साल की जो यहाँ fixed deposit होती है, और इसका जो इक्कीस हज़ार चार सौ बानवे रुपये मिल जाते हैं मैच्योरिटी अमाउंट। तो अगर आपको करना है fixed deposit तो आप यहाँ से कर सकते हैं। तो चलिए तो चलिए गाइस, अगर आपको इसी रिलेटेड और वीडियो चाहिए, एपीएस रिलेटेड या फिर पैन कार्ड सर्विस रिलेटेड या फिर bank account opening related, fixed deposit related, किसी तरह का आपको बैंकिंग के रिलेटेड आपको वीडियो चाहिए तो आप हमारे इस चैनल को वीडियो चाहिए एपीएस रिलेटेड या फिर पैन कार्ड सर्विस रिलेटेड या फिर बैंक अकाउंट।
सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ एक रिक्वेस्ट है कि बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा।